हलो दोस्तों वेलकम जो माई यूट्यूब चैनल टार्गिटाय में आज हमें एक नया टॉपक लिके आए हैं जिसका नाम है पोसलोजी आज एक ही वीडियो में इसको कप्लेट करने के कुश्च करेंगे तो चले स्टार्ट करते हैं देखते हैं पोसलोजी क्या होता है सबसे पहले देखते हैं डेफिनिशन आफ पोसलोजी क्या होता है तो यह study of dose calculation होता है मतलब कि हमें कितनी doses of drug या कितनी quantity of drug देनी है एक patient को ताकि वो drug pharmacological action दिखा सके हैने कि कितनी quantity of drug हमें एक patient को देनी है कितनी doses of drug हमें एक patient को देनी है ताकि वो एक अपना pharmacological action दिखा सके ठीक है उसे को हम कहेंगे postology अच्छा अब देखते हैं कौन-कौन साइसे factor से जो effect करते हैं dose calculation पर अच्छा इन में से सबसब पहला है age जो child और old patients होते हैं उन में less dose चाहिए होता है compute adult dose क्योंकि जो child और old patients होते हैं वो drugs को excrete कम कर बाते हैं इसलिए उन में हम कम dose of drug देते हैं computer adult में अच्छा और एक बात और एक बात जो children होते हैं वो tolerate कर सकते हैं large dose of किस-किस का digital or valid होना का ठीक है on the base of their body weight यानिकि उनके body weight के हिसाब से वो large dose ले सकते हैं किस-किस का digital or invalid होना का compute adults यानिकि adults वो इतना large dose नहीं ले सकते हैं इसी तरह से जो newborn होते हैं इंफेंट्स वो sensitive होते हैं certain drugs होते हैं उनमें sensitive रहते हैं क्योंकि उनमें immature state of their hepatic or renal function होता है इसलिए वो sensitive होते हैं कुछ drugs के और सबसे पहला point था age अब next देखते हैं next is six यानिकि gender females में कम dose चाहिए होता है then males अच्छा बहुत सरे ऐसे hormones होते हैं estrogen, progestron जो effect करते हैं dose of drug अच्छा females में हमें क्यों less dose चाहिए होता है इसका पहला reason यह है कि उन में weight कम होता है compute to males और दूसरी बात दूसरी बात जो हम उनको drugs देते हैं वो drugs ज्यादा effect करते हैं उनकी body पर इसलिए हमें उन में कम doses of drugs देते हैं अच्छा कुछ drugs हमें ना बहुत ही carefully देने हैं during menstruation during pregnancy during lactation कुछ drugs ऐसे होते हैं इनको ना हमें बड़े इहत्यात के साथ देना पड़ता है जैसे कोई strong जो strong porgatives होते हैं न उनको avoid करना चाहिए कब during menstruation वगरा के time इनको ना बिलकुल हमने क्या करना है avoid करना है कुछ drugs ऐसे जो stimulate करते हैं पंट्रक्शन आफ जो ट्रांसपोर्ट होते हैं मदर से लेकि fetal circulation में इसे drugs जो fetal circulation में transfer होते हैं इनको भी हमें क्या करना चाहिए avoid करना चाहिए इससे क्या हो सकता है death of the fetus हो सकता है इसी तरह से ऐसे कुछ drugs during lactation उस lactation के दुरान कुछ ऐसे drugs such as antihistamine morphine tetracycline जो excret होते हैं मलिक के जर्ये से उनको भी हमें बड़े इहतियात के साथ देना है ताकि वो जब breast feed कर रहे हैं वो baby वो baby के body में ना जा सके ठीक है तो इन को हमें बड़े इहतियात के साथ देखना होता है इन drugs अब next है देखने है next है body weight इसमें जो है obese person जो obese persons होते हैं उनमें more dose of drug चाहिए होता है compared to एक normal इंसान होगा उनमें कम doses of drug चाहिए होता है ठीक है जो चड़रन में हम age के based हम उनको dose नहीं देते हैं हम उनको weight के हिसाब से जितना उनका weight होगा उसके हिसाब से फिर उनको dose of drug देते हैं इनके सफकेन में चड़रन में ठीक है तो age हम वहाँ पे नहीं लेते हैं हम उनका body weight वहाँ पे लेते हैं चड़रन में ठीक है अब next देखते हैं next है हमारा route of administration याने के drugs को देने के अलग-अलग रास्ते तो IV route में 100% by availability होती है इसलिए हम IV less doses of drug देते हैं compared to auror route auror route हमें ज्यादा doses of drug देनी पड़ती है वह इसलिए क्योंकि इसको first metabolism पास करना पड़ता है इसलिए हम aurorally ज्यादा doses of drug देते हैं चले नेक्स ते देखते हैं नेक्स है time of administration तो इसमें क्या है food presence effect absorption of drug नेक्स है most drug take an empty stomach show fast absorption अच्छे उसके बाद है environmental factors लेकिन इससे पहले time of administration पे और एक point याद रखे जो दो points हमने पड़े इसका मतलब यह है कि empty stomach अगर हम कुछ दवाएं लेंगे तो वो ज्यादा effect दिखाता है जल्दी दिखाता है लेकिन कुछ ऐसे drugs होते हैं stomach को irritate करेंगे तो उनको हम meals के साथ ही लेंगे ठीक है तो अब next factor है environmental factor अच्छे जैसे statins जिसको atro-waston कहते हैं रोजो वास्टन कहते हैं ठीक है इनको हम bedtime के दोरान देते हैं क्योंकि ये इसी टाइम अपना effect ज्यादे दिखाते है bedtime के इसी तरह से जो alcohol होता है न वो अच्छे से tolerate हो सकता है cold environments में than summer environment में ठीक है तो इसी तरह से जो CD2 drugs होते हैं यानि कि sleep करने के लिए होती है न वो daytime में उसका ज्यादा dose लेना होगा compute during night यानि कि night में हम उसका dose कम ले सकते हैं ठीक है तो यो ये environment factors होते हैं इसी तरह से देखते हैं next next है emotional factors dose of drug is also affected by patient psychology sometimes placebo अच्छे ये placebo क्या होता है इसको भी जाने an inner dosage farm is given to treatment of psychological patients ये inner dosage farm होती है मतलब कि एक पिल बनाई जाते हैं उसमें कोई बे एक्ट्व management नहीं डाला जाता है और ये psychological patients में दिया जाता है क्योंकि उनको लगता है कि ये दवाया खाने से वो ठीक होंगी और ये inner dosage उन्ही psychological patients के लिए बनाई जाती है और इस तरह के doses उन patients में effective होती है आचा next आचा females ना वो ज़्यादा emotional होती है और drugs के लिए भी वो ज़्यादा responsive होते है इसलिए ना हम उनमें कम dose of drug देते है ठीक है इसी तरह से जो nervous patient होती है ज़्यादा nervousness जिन में आ जाती है उनमें भी हम smaller dose देते हैं compared to normal patients में ठीक है अब next देखते है उसके बाद presence of disease जो kidney or liver disease जिन patients में होगा उनमें obviously हम क्या कर देंगे कम dose of drug देंगे क्यों देगे क्योंकि ये दोनो organs function करते हैं as excretory organs इसलिए हम disease conditions में कम doses of drug देते हैं और याद रखें और जो drugs होते हैं वो ज्यादा अपना effective दिखाते हैं कब जब एक patient में disease condition हो ना कि कोई ठीक ठाक बंदा हो उसको हम drugs देंगे तो वो थोड़ी उसमें effect दिखाएगा इसलिए drugs more effective होते हैं diseases condition में और जिस बंदे को फिवर होगा वो हाई डोस टॉरेट कर सकता है antiparatics का और जिस बंदे को फिवर है ही नहीं उसको क्या लेनी है antiparatics उसमें तो वो कोई effect ही नहीं दिखाएगा तो डिपेंड करेगा कि disease condition जब हो तो तब drug अपना effect दिखाएगा लेकिन यहां पर kidney और liver disease जो patients होंगे उनमेना less dose चाहिए होता है next देखते है accumulation टीक है when a drug is repeatedly administered for a long time it may be unexpectedly है यह नि कि जब हम इसको continuously continuously दे ड्रग को दे तो वो body में accumulate हो जाता है जिससे क्या हो सकता है toxic symptoms produce होते है आचा the drugs which produce such symptoms of poisoning और ऐसे drugs जो ऐसे symptoms poisoning के दिखाएं उनको हम culminative drugs कहते है याद रखें इनको हम culminative drugs कहते है it is due to slow excretion or rapid absorption by drug तो चलिए next देखते हैं next है important terminologies सबसे पहले देखते है additive effect क्या होता है additive effect तो यह होता है कि जब हम one plus one यानि कि एक drug plus दूसरा drug वो अपना effect two के बराबर दिखाएंगा action of two drugs are added for example adrenaline plus theophylline इनका action add हो जाता है बराबर हो जाता है इसको हम additive effect कहेंगे इसी तरह से synergism यानि कि जब हम drug दो drugs मिलाएंगी उसका effect दो से ज्यादा होगा उसको हम synergism कहेंगे action of two drugs is more than additive effect additive effect for example जब adrenaline plus lidocaine हम यूज मिलेते है local anesthesia में वो ज्यादा effect दिखाता है synergism दिखाता है इसी तरह से antagonism antagonism होता है जब दो drugs को मिलाएं जो उनका factor होना चाहिए उससे काम वो देता है less than two action of one drug opposes by other drug क्योंकि ये जब दो drugs आपसे मिलते हैं ये actually आपस में opposition दिखाते हैं ठीक है for example adrenaline plus acetylcholine जब मिलाते हैं तो ये अपना यानि कि antagonism दिखाते हैं opposite action दिखाते हैं इसको हम कहते हैं antagonism इसी तरह से है idosincreasy ठीक है तो it is generally determined unexpected action shown by a drug यानि कि drug को जो action दिखाना होता है कुछ patients में अलग अपना effect दिखाता है for example जैसे barbujerates जो है ना ये cns depresents होते हैं लेकिन कुछ patients में ये excitement करते हैं ठीक है कुछ patients में हाला कि ये क्या है cns depresents है तो ये ही होता है कि जो unexpected action दिखाए हैं हमें drug हाला कि उसका action कुछ अलग होता है लेकिन कुछ patients में वो अलग अपना effect दिखाता है इसी को हम कहते है idosyncrase और एक दो examples याद रखे जैसे हम कुछ few mg of aspirin किसी को दे तो उसमें वो gastric hemorrhage करता है कौन aspirin अगर हम थोड़ से few mg देते हैं देंगे ना aspirin किसी patient में तो उनमें वो gastric hemorrhage करता है इसी तरह से अगर हम small dose किसका दे कोई ने उनके देना small dose तो वो कुछ patients में ringing कर देता है ठीक है तो ringing जैसे आवाज उनके ear में हो जाती है next देखते है next है tolerance means decrease in drug response of drugs for example continued use of alcohol develop tolerance समझते हैं मतलब जब drugs fail हो जाए अपना therapeutic effect दिखाने में normal doses और हमें large doses of drugs चाहिए होता है मतलब कि drugs normal doses पर अपना action नहीं दिखाते हैं normal action दिखाने के लिए large dose of drug parastomal 500 mg दिया वो अपना therapeutic effect कि दिखाना चाहिए यानि कि उसमें फिर कम होना चाहिए अब ordinary dose पे वो अपना effect नहीं दिखाता है अपना therapeutic effect नहीं दिखाता है उसके लिए हमें large dose चाहिए 650 mg चाहिए तो उसी को हम क्या कहेंगे tolerance यानि कि when a drug administered in its ordinary dose fails to produce the normal therapeutic effect and requires large dose of drug to produce the normal effect यानि कि हमें ज्यादा dose चाहिए होता है उस effect को बराबर करने के लिए उसी को हम कहेंगे tolerance ठीक है इसके examples पे देखें जो somokers होते हैं वो tolerate करते है nicotine को ठीक है और जो alcoholic होते है stories large dose of alcohol जो खरगोशे होते हैं rabbits वो भी tolerate कर सकते है large dose of atropine drug होते है उसके large dose क्या कर सकते है tolerate कर सकते है अच्यादा यह इसलिए होता है क्योंकि उनमें quick destruction of drug हो जाता है एक enzyme से जिसको हम कहते है atropine stress यह उनके blood में present होता है एक enzyme जिसको atropine stress कहते है इसलिए वो large dose of atropine भी tolerate कर सकते है rabbits चीक है चलो next देखते है उसके बाद है techy flexes मतलब समझते हैं इसको हम acute tolerance भी कहते हैं अच्छे हम कब देखने को मिलता है यह है जब हम एक drug देते हैं administer करते हैं मतलब continuous लेते हैं किसी drug को for a short interval for example हमने दो दिन के लिए लिया उसके बाद एक दिन छोड़ा उसके बाद दो दिन over लिया ठीक है तो short intervals में ले लिया लेकर repeated ले रहे हैं दो दिन लिया एक दिन नहीं लिया दो दिन फिर लिया drug ठीक है तो यह repeatedly हम में लिव करते हैं ठीक है तो इससे क्या होता है cell receptor क्या होता है block हो जाता है जिससे जो pharmacological response होता है उस drug के लिए वो कम हो जाता है ठीक है तो for example parastomol हमने लेना है हमें क्या fever कम करने के लिए तो वो parastomol का effective decrease हो जाएगा अच्छे फिर हम जब increase करेंगे dose dose हम फिर से increase करेंगे ताकि हमें therapeutic effect मिल सकें लेकिन हमें फिर भी फरक नहीं होगा ठीक है क्योंकि वहाँ पे cell receptor ही block है अब हम इसको क्या कर सकते हैं अब इस drug को हमने लोंगर time के लिए क्या करना है stop है नहीं कि हमें वो drug फिर नहीं लेनी है for longer time फिर क्या हो सकता है यह reverse हो सकता है इसी को हम कहते है तो इसको हम कहते है acute tolerance भी अब short में याद रखें जब हम drug administered repeatedly करें short intervals के लिए ठीक है उससे cell receptor block हो जाता है और जो pharmacology का response होता है वो decrease हो जाता है अगर हम फिर dose increase भी करें लेकिन तब भी हमें यानि कि therapeutic effect नहीं मिलता है ठीक है अब हम अगर उस drug को stop करें for longer time के लिए हम ना लें यानि कि administer ना करें longer time के लिए तब जाके हमें वो initial effect नहीं कि अपना therapeutic effect नहीं दिखा सकता है अच्छा इसकी example क्या क्या है ऐसे drugs, ephedrine होता है emphetine होता है cocaine होता है और nitrites होते है इसकी example है next देखते है next is habituation habituation मतलब कि आदित होना repeated use of drug अप ले लेना नहीं कि आपकी आदित बनगी है कि appropriately drug layer हो या agents ऐसे जो जो आप में क्या कर सकते है emotional psychological dependence पैदा करें उसको हम कहेंगे habituation for example use of coffee use of tea आप क्या करते हो continuously उसकी आदित बढ़ी है तो उसी को ही है habituation आचा और एक point याद रखें addiction addiction होता है state of psychic as physical drug dependence है नहीं कि होते हैं ड्रग drug dependent होते हैं addict आदित बने होते हैं तो उसी को हम कहेंगे drug dependence कोई लेता है cocaine लेता है ठीक है heroin लेता है morphine लेता है ठीक है तो ऐसे drugs वो क्या होते हैं उसके addict बन जाते हैं एक बार लिए फिर उनको continuously लेना पड़ता है उसको कहते है addiction ठीक है तो इसमें इसको कहेंगे it is a state of psychic and physical drug dependence उसको हम कहेंगे addiction लेकिन habituation में हमने repeated use of drug करते हैं उसकी आदत पढ़ी है ठीक है अब hypersensitivity है हमारा next hypersensitivity होती है allergic reaction drug की वज़ए से allergic reaction हो जाती है उसको हम कहेंगे hypersensitivity for example use of antibiotics अगर हम लेंगे या vitamins लेंगे उससे क्या हो सकती है allergic reaction हो सकती है अच्छा ये hypersensitivity है immediate भी हो सकती है delayed भी हो सकती है immediate में ये बड़ी serious होती है जब immediate में बहुत serious मसला होता है उसके लिए हमें जरूरी injection immediate देना पड़ता है for example adrenaline injection देना पड़ता है अगर नहीं दिया तो death में death भी हो सकती है इसे तरह से delayed delayed hypersensitivity हो सकती है इसमें क्या हो सकता है कि sicker rashes आ जाता है या contact dermatites हो सकती है तो वो होती है delayed यानि कि बाद में होना sensitivity होता ही है मगर बाद में immediate होती है उसी time हो जाते है जो ही injection हमने antibiotic के लिए उसी time के हो गया hypersensitivity हो गई तो उस condition में हमने injection जरूरी लेना पड़ता है अब next देखते हैं हम कुछ doses of drug यानि कि dose calculation की formulas देखते हैं अब देखते हैं dose calculation based upon age यानि कि dose की calculation accordingly age के based सबसे पहला formula है fried formula और हम ये infants में dose calculate करने के लिए ये formula लेते हैं और ये formula जो है infant dose is equal to age in months यानि कि उस infant की age in months divide करते हैं इसको 150 से और into करते है adult dose ठीक है तो ये infant dose calculate करने में लिए ये formula हम use में लेते हैं दूस्ती formula है youngs formula ये dose calculation हम लेते हैं जो force like 12 years age of child होंगे उनमें ये वाली formula हम use में लेते हैं तो formula child dose is equal to age in years यानि कि उस child की age in years divide करते हैं age उसकी क्या age होगी और plus करते हैं into करते है तो ये इस तरह से याद रखें ये वाली formula हम use में लेते हैं और formula जो है child dose is equal to age in years यानि कि उसकी age in years divide करेंगे उसको 20 की साथ और into करतेंगे adult dose अब fried formula कौन सी dose कलकुलेट करते हैं infants में करते हैं ये वाली formula जो रहते हैं next है child dose calculation according to body weight यानि कि body weight के according हम देखते हैं formula इससे पहले हमने देखता based upon age तो इसमें चलाक उचार्क formula है तो ये child dose is equal to body weight in cage यानि कि child का weight in cage में है क्योंकि weight according है तो divide करते हैं 70 के साथ into करते है adult dose ये भी child dose formula है इसको याद रखें अच्छा dose calculation according to surface area और एक formula है इसको हम accordingly surface area के according हम dose calculate करते हैं formula क्या है ये भी child dose formula है इसमें हम child का surface area लेते हैं in meters square divide करते हैं 1.73 meters square into करते हैं adult dose के साथ चले इन formulas को समझते हैं examples के साथ ठीक है तो सबसे पहले देखते हैं हम एक question देखते हैं ये बोह रहा है कि adult dose drug का हमारे पास 500 mg है आप हमें बता दे dose क्या रहेगा 9 months infant के लिए 4 years child के लिए 16 years boy के लिए तो सबसे पहले हमें पता है जो हम dose calculate करते है 9 month old infant के लिए वह हम fried formula लेते हैं ठीक है तो fried formula हमें पता है कि क्या है infant dose is called age in months हम लेते हैं divide करेंगे 150 से और into करेंगे adult dose तो infant dose कितना है infant के age 9 months है divide हमने करना है 150 और adult dose कितना दिया गया है 500 mg तो वह आजाएगा हमारे पास 30 mg ठीक है इसी तरह से dose हम करेंगे calculate child के लिए देखेंगे according to youngest formula तो youngest formula हमारे पता है child dose is called age in years divide by age उसकी जो age होगी plus करेंगे 12 और into करेंगे adult dose तो देखते हैं child dose अब क्या आ जाएगा यानि कि 4 years उसकी age है divide हमने करना उसकी age जो होगी divide 4 और plus करना है 12 into करना है adult dose 500 mg तो वह आ जाएगा 4 divided by 16 यानि कि 4 or 12 को plus करके वह आ जाएगा 16 4 divided by 16 into 500 mg तो हमेरे पास क्या आ जाएगा result 125 mg dose इसी तरह से dose हम calculate करेंगे boy जो 16 years age के होंगे तो हमें पता है जो 60 years age के होंगे उनमें हम दिलिंग्स formula यूज में लेते हैं तो वह formula जो है child dose is called age in years यानि कि उसकी age in years divide बे करेंगे 20 into कर देंगे adult dose तो क्या जाएगा child dose is 16 यानि कि उसकी age is 16 divide हमने करना है 20 यानि कि हमने यंग्स और डिलिंग्स फार्मला के अकॉर्डिंग्स तो वह आ जाएगा हमेरे पास 400 mg ठीक है तो आप देखते हैं next हम क्या questions देखते हैं question बोह रहा है कि child dose आप calculate करें यंग्स और डिलिंग्स फार्मला के according और हमने पास यंग्स और डिलिंग्स फार्मला-डligen के अपिया यहां पर result आ जाएगा ठीक है तो इस कांग सरा जग है A5 ठीक है देखते हैं कैसे तो हमें पता है यंग्स formula child dose calculation के लिए child dose हम लेते हैं age in years उसकी age in years डिवाइड करेंगी age प्लस करेंगे 12 into कर देंगे adult dose ठीक है तो इसी तरह से हमें dealings formula भी पता है dose calculation के लिए child dose is equal to age in years divided by 20 into adult dose तो यह हमें पता है डिलिंग्स formula ठीक है अब देखो इसको समझते हैं जब हम इनको इन values को put करेंगे तो हमें ना same result आना चाहिए ठीक है कैसे आ जाएगा देखें हमें पता है सबसे पहले यंग्स formula क्या था age in years तो age in years क्या है हमने answer दिया 8 years तो 8 हमने यहां पिल लिया 8 divided by age यहने कि according to हम क्या करें यंग्स formula इस टाइम तो divide by 8 प्लस आ जाएगा 12 इंटो अडल डूस तो वह किसके बराबर आ जाएगा 8 divided by 8 प्लस 12 को करेंगे कितना जगा है इसी तरह से जब हम लेंगे डिलिंग्स formula तो डिलिंग्स formula वही आ जाएगा तो age in years क्या है हम 8 year लेंगे यहां पर एपार जो हमने answer दिया divide by क्या जाएगा 20 वहां भी उपर उपर भी देखें इंटो अडल डूस तो सेम formula आगे न दोनों में तो इसका right answer क्या जाएगा यहां भी 8 divided by 20 और इस formula में भी 8 divided by 20 इंटो अडल डूस कुछ भी हम दे सकते हैं 200 500 उसमें भी वही देना इसमें भी देना तो रिजल्ट सेम ही आ जाएगा ठीक है चलो next देखते हैं next time देखते हैं calculate the dose of a child weight 30 pounds अब हम according to weight देखते हैं 30 pounds if the adult dose दिया गया है 200 mg और weight दिया गया है 30 pounds और हमें पता है अचा answer यह बता रहा है कि कोई है 60 mg है 50 mg है 40 mg है 30 mg है इसका right answer तो इसका right answer आ जाएगा C5 चलो देखते हैं कैसे हमें पता है कि dose जो हम calculate करते है according to weight हम कौन से formula देखते हैं चार्कस formula लेते हैं ठीक है तो चार्कस formula चार्कस फार्मला चायल्डोस के लिए कौन से क्या है वह है चायल्डोस इस गल्ड बॉड़ी वेट इन केजी डिवाइडबे करते हैं 70 से और इन अडल्ड डोस लेकिन यहां पी हमें weight इन पॉंड्स में दिया है ना कि हमें केजी मे दिया है यह ना उपर तो जब हमने इसको पॉंड्स में change करना हो तब हम divided by 150 करते हैं ना कि डिवाइडबे 70 तो हम लेते हैं body weight in पॉंड्स डिवाइड करते हैं इसको 150 के साथ ठीक है इंट अडल्ड डोस तो क्या जाएगा फिर putting the value of यानिकी weight जो 30 पॉंड दिया गया है क्या बन के आजाएगा वह आजाएगा 1 divided by 5 into 200 mg तो राइट क्या जाएगा इसका आंसर 440 mg यानिकी C part राइट आंसर आजाएगा ठीक है तो thanks for watching like share and subscribe मिलते हैं किसी next video तब तक के लिए Allah हाफेज